हेलो एवरीवन, मैं हूं Lokendra Singh और आज हम देखेंगे NCERT history Class 6th का tenth chapter New Empires and Kingdoms. देखिए, इस बॉक्स में लिखा हुआ है कि अरविंद के स्कूल में एक प्ले हो रहा था जिसमें अरविंद को एज अ किंग, मतलब उसको राजा का कैरेक्टर निभाना था। तो अरविंद इस बात से खुश था कि उसको मूछें लगाई जाएंगी और से चांदी की तलवार मिलेगी, इस बात से बहुत एक्साइटेड था। बट बाद में वो सरप्राइज़ हुआ इस बात जब उसे पता चला कि उसको वीणा भी प्ले करना है और पोइट्री लिखनी है। मतलब ऐसा कौन सा राजा है जो म्यूज़िक में इंटरेस्ट रखता है, ऐसा कौन सा राजा है जिसको म्यूज़िक में इंटरेस्ट है, तो वो हम इस चैप्टर में देखते हैं। प्रशस्ति and what they tell us. अब देखिए प्रशस्ति क्या होती है और हमें उनसे क्या पता चलता है। देखिए, अरविंद जिस राजा का प्ले कर रहा था वो गुप्ता डायनेस्टी का एक फेमस राजा था जिसका नाम था समुद्रगुप्त। अब समुद्रगुप्त के बारे में हमें कैसे पता चलता है? देखिए, अशोका के पिलर थे, इंस्क्रिप्शन थे इलाहाबाद में, तो उन इंस्क्रिप्शन उन इंस्क्रिप्शन पर समुद्रगुप्त का जिक्र था। और समुद्रगुप्त की कोर्ट में एक कवि था जिसका नाम था हरिसेन। अब देखिए प्रशस्ति क्या होती है। देखिए प्रशस्ति का मतलब होता है एक, ये प्रशस्ति एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है तारीफ़ करना। ये देखिए पहले भी थी प्रशस्ति, लेकिन आ, गुप्ता डायनेस्टी के आने से इनकी इम्पोर्टेंस थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई। अब देखिए समुद्रगुप्त की प्रशस्ति हमें क्या बताती हैं। देखिए यहाँ पर समुद्रगुप्त को एक वॉरियर की तरह बताया है, मतलब एक योद्धा की तरह बताया है जिसने आ, कई सारी जंगें जी, जीती हैं और उसको एक द बेस्ट ऑफ पोइट, मतलब उसको एक बेहद बढ़िया कवि बताया है। और यहाँ तक कि उसे लगभग as a equal to the god, मतलब भगवान के समान दर्जा दिया हुआ है समुद्रगुप्त को। अब देखिए समुद्रगुप्त की इंस्क्रिप्शन हमें कहाँ कहाँ से मिली और समुद्रगुप्त उन इंस्क्रिप्शन पर क्या क्या है, तो ये आगे दिया हुआ है। देखिए नंबर वन पे दिया हुआ है आ, कि आर्यवर्ता, जो कि ग्रीन कलर के मैप में है, यहाँ पे नाइन रूलर थे। समुद्रगुप्त ने उन्हें हराया और उन्हें अपने अधीन करा, मतलब अपने अंडर में ले लिया। और दक्षिण पथ पे ट्वेल्व रूलर थे, मतलब बारह राजा थे। समुद्रगुप्त ने उन्हें भी हराया, मतलब उन लोगों ने सरेंडर कर दिया समुद्रगुप्त को, और समुद्रगुप्त ने उन्हें अपने हिसाब से राजपाट अपना संभालने दिया। और तीसरा है आसाम के कुछ आ, आसाम कोस्टल बंगाल और नंबर ऑफ गाना। तो यहाँ पे उन लिए क्या करते थे, यहाँ के राजा समुद्रगुप्त के लिए गिफ्ट लाते थे और उसके दरबार में पेश होते थे। और नंबर फोर्थ पे दिया हुआ है कि जो ब्लू कलर में है मैप में, वो कुषाण लगभग कुषाण्स के वंशज हैं और श्री श्रीलंका के राजा ने अपनी बेटी की शादी समुद्रगुप्त से भी कराई थी।
ये जो मैप में ब्लू कलर है, पिंक कलर है, ग्रीन कलर है, यहाँ पे समुद्रगुप्त की प्रशस्ति मिली है। अब देखिए उनकी जनरेशन के बारे में दिया हुआ है। देखिए कुछ प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की उनके जनरेशन के बारे में, उनके जनरेशन के बारे में भी बताया गया है, जैसे कि ग्रेट ग्रैंडफादर, उनके परदादा, ग्रैंडफादर, फादर और मदर। देखिए समुद्रगुप्त की जो मदर थी वो कुमार देवी, वो बिलोंग करती थी लिच्छावी फैमिली से, लिच्छावी फैमिली से बिलोंग करती थी। और चंद और समुद्रगुप्त के फादर थे चंद्रगुप्त, उनको वो गुप्ता डायनेस्टी के से पहले व्यक्ति थे जिन्हें महाराजा धीराज की उपाधि प्राप्त थी। और समुद्रगुप्त के जो दादा थे, दादा और ग्रेट ग्रैंडफादर मतलब दादा और परदादा को महाराजा से भी संबोधित किया जाता था। अब देखिए आगे समुद्रगुप्त के बच्चों के बारे में भी दिया हुआ है कि जो समुद्रगुप्त का जो सन था चंद्रगुप्ता टू, आ, उस उसके बारे में हमें इंस्क्रिप्शन और कॉइन्स के थ्रू पता चलता है। और ये भी पता चला है कि वेस्टर्न इंडिया में जो शक के लास्ट रूलर रूलर थे उनको भी इन्होंने हराया था, जिनके बारे में हम चैप्टर नंबर इलेवन में पढ़ेंगे। हर्षवर्धन एंड द हर्षचरिता। देखिए हमने गुप्ता रूलर के बारे में इंस्क्रिप्शन से और कॉइन से पता चला है, वैसे ही हमें कुछ और राजा हैं जिसे हर्षवर्धन के बारे में पता चला है। देखिए लगभग चौदह सौ साल पहले हर्षवर्धन एक राजा था जिसने राज किया है और उसके कोर्ट में एक बानाभट्ट था, बानाभट्ट नाम का पोएट था, जिसने बानाभट्ट ने पोए वो लिखी, बायोग्राफी लिखी हर्षवर्धन की, जिसका नाम है हर्षचरिता। देखिए यहाँ से क्वेश्चन ये बनता है कि बानाभट्ट किसके दरबार में कवि था, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बानाभट्ट किसके दरबार में कवि था? ये हर्षवर्धन के दरबार में कवि था। और एक और क्वेश्चन बनता है कि हर्षचरिता किसने लिखी है? हर्षचरिता लिखी है बानाभट्ट ने। आ, और देखिए हर्षवर्धन के टाइम पे ही मतलब उसकी कोर्ट पे जेंग जुआन आया था, मतलब जिसके बारे में हमने चैप्टर नंबर नाइन में पढ़ा है। देखिए अब ये एक और क्वेश्चन है कि जेंग जुआंग जेंग किसके द, किसके दरबार में आया था? तो ये आया था हर्षवर्धन के दरबार में। देखिए हर्षवर्धन जो है अपनी फैमिली का सबसे बड़ा बेटा नहीं है, आ, लेकिन वो अपने फादर के और ब्रदर की डेथ के बाद वो किंग बना थानेसार का। और जो हर्षवर्धन के ब्रदर इन लॉ हैं वो राजा थे कन्नौज के, जिन्हें बंगाल के रूलर ने मार दिया था। उसके बाद हर्षवर्धन ने क्या करा, बंगाल को अपने अंडर में लिया और बंगाल <clears throat> Kannauj को अपने अंडर में लिया और बंगाल के खिलाफ युद्ध कर दिया।
देखिए वो बंगाल तो जीत लिया हर्षवर्धन ने, बंगाल जीत लिया, मगध जीत लिया, लेकिन बाद में जब वो साउथ की दक्कन की तरफ बढ़ रहे थे तो जब नर्मदा रिवर को क्रॉस कर रहे थे तो चालुक्य से नहीं जीत, वो चालुक्य डायनेस्टी के पुलाकेशिन टू से हार गए। पल्लवास, चालुक्यास एंड पुलाकेशिन प्रशस्ति। अब देखिए इनकी प्रशस्ति जो मिली है इनके बारे में क्या पता चलता है। देखिए पल्लवास और चालुक्य मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूलर थे साउथ इंडिया के अपने उस टाइम के। और पल्लवास का जो रीज़न था, मतलब पल्लवास कहाँ कहाँ तक फैले हुए थे, वो कांचीपुरम, उनकी कैपिटल थी कांचीपुरम, वहाँ से लेके कावेरी डेल्टा तक इनका पूरा, इनकी टेरिटरी, मतलब इतनी ज़मीन इनके अंडर में थी। और चालुक्यास थे, उनकी कहाँ तक टेरिटरी थी, between the river of Krishna and Tungabhadra, मतलब कृष्णा <clears throat> नदी और तुंगभद्रा के बीच में जो जो भी टेरिटरी थी वो चालुक्य के अंडर में थी। और चालुक्य की, की जो कैपिटल थी वो थी एहलोल, जो कि एक इम्पॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर था, मतलब उस जगह से बिजनेस हुआ करता था। बट बाद में ये एक रिलीजियस प्लेस बन गया, मतलब यहाँ पे कई सारे टेंपल बन गए। और जो पल्लवास और चालुक्य हैं ये लोग क्या करते थे, एक दूसरे पर कभी-कभी अटैक कर दिया करते थे इनकी कैपिटल पर, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा प्रॉस्पेरस और सबसे ज़्यादा धनी एक आ, वो कैपिटल कैपिटल थी। देखिए चालुक्य जो पुलाकेशिन टू है वो चालुक्य डायनेस्टी का एक सबसे बेस्ट और सबसे पावरफुल रा, राजा था। ये पुलाकेशिन टू के रवि कीर्ति ने, मतलब उसका को कवि था, उनके कोर्ट का रवि कीर्ति ने इनके बारे में लिखा है। और रवि कीर्ति ने लिखा है कि पुलाकेशिन को जो राजगद्दी है वो पुलाकेशिन को अपने अंकल से मिली थी। देखिए अकॉर्डिंग टू रवि कीर्ति बताते हैं कि पुलाकेशिन के पास ईस्टर्न कोस्ट और वेस्टर्न कोस्ट दोनों था। और हर्षवर्धन के हारने पर एक रवि कीर्ति ने एक पोएम लिखी जिसके मतलब मजाक के रूप में बताया गया है कि हर्ष का मतलब होता है हैप्पीनेस, मतलब हर्ष का मतलब हैप्पीनेस होता है, लेकिन बाद में हारने के बाद जब पुलाकेशिन टू ने उसे हराया तो वो हर्षवर्धन मतलब फिर वो दुखी हुआ। तो ये एक मजाक के फॉर्म में ये कविता लिखी हुई है। हर्ष पुलाकेशिन टू ने पल्लवास पर अटैक अटैक कर दिया, बट वो क्या उन्हें इससे उन्हें क्या मिला कि कांचीपुरम पर जाके उन्हें अपनी शेल्टर लेनी पड़ी, मतलब कांचीपुरम पर जाके उन्हें छुपना पड़ा। बट ये जो जीत थी ये ज़्यादा लंबे समय तक नहीं चल पाई। बाद में क्या करा इन पल्लवास और चालुक्य उसको दोनों को राष्ट्रकूटा और चोला डायनेस्टी ने अपने कब्जे में ले लिया।
How were this kingdom administration, मतलब उस टाइम का किंगडम एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। देखिए पहले की तरह भी इनके पास भी शहर मतलब ज़मीनी लैंड मतलब लैंड रेवेन्यू बहुत इंपॉर्टेंट था अपने एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए। मतलब इनने इनकी भी काफ़ी किंग आर्मी थी, पावरफुल थे, सोशल थे, मिलिट्री स्ट्रेंथ को करने के लिए इन्हें टैक्स लेना पड़ता था और इन्होंने कई सारी पॉलिसीज़ चेंज अडॉप्ट की अपने एडमिनिस्ट्रेशन पे इम्प्रूवमेंट लाने के लिए। तो कुछ ये पॉलिसीज़ दी हुई हैं, किस टाइप की थी। देखिए इनकी जो पॉलिसी थी वो हेरिडेटरी हेरिडेटरी थी, मतलब जैसे पुश्तैनी होता है, मतलब जैसे कोई व्यक्ति बन गया फिर उसका बेटा राजा बनेगा, फिर उसका बेटा राजा बनेगा, तो इस इस तरीके से थी, है ना। कोई अगर कोई फा, फादर है तो उसका सन ही बनेगा। एक एग्जांपल दिए हुआ है कि हरिसेना जो था वो महादंड न्याय न्याय का मतलब चीफ चीफ जुडिशरी ऑफिसर था, उसके पिता बाद में हरिसेना को बनाया गया। और क्या होता था, मैनी एक ही व्यक्ति मतलब one person held many many office, मतलब एक व्यक्ति के अंडर में कई सारे ऑफिस या कई सारे डिपार्टमेंट हुआ करते थे। जैसे कि हरिसेना महादंड न्याय न्याय अधिकारी था, वो एक कुमार आ, कुमार आत्मीय भी बना, जो कि जिसका मतलब होता है इम्पोर्टेंट मिनिस्टर बाद में। और संधि संधि विग्रह संधि विग्रह मिनिस्टर भी था, जिसका मतलब होता है minister of war and peace. तो ये मतलब इसका मतलब होता है एक ही व्यक्ति कई सारे डिपार्टमेंट का भी हेड होता था। बिसाइड्स इसके अलावा देखिए जो आ, कई सारे में जो इम्पोर्टेंट मेन हैं वो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन पर को भी संभाल देते हैं। जैसे कि कुछ होते थे वहाँ के जो लोकल, वही लोग वही लोग सबसे ज़्यादा हेड हुआ करते थे। जैसे आ, नगारा श्रेष्ठी, जिसका मतलब होता है चीफ बैंकर या मर्चेंट ऑफ सिटी। सार्थवाह, जिसका मतलब होता है, सार्थवाह का मतलब मर्चेंट कारवान, मतलब जो बिजनेसमैन करते हैं उनका हेड। और, और प्रथमा कुलिका, जिसका मतलब होता है चीफ क्राफ्ट पर्सन, मतलब जो भी इनका डिपार्टमेंट होता है, जो भी व्यक्ति समिति होती है उनका चीफ। और इनकी जो पॉलिसीज़ थी वो ऐसी थी कि कुछ टाइम के बाद ये लोग उसी ज़मीन पर कब्ज़ा कर गए, मतलब एक अपना इंडिपेंडेंट किंगडम बना लिए करते थे। न्यू काइंड ऑफ आर्मी, अब देखिए पहले की तरह पहले की तरह भी ये लोग भी मिलिट्री मिलिट्री रखा करते थे, वेल ऑर्गेनाइज, जिसमें एलिफेंट भी होता था, चैरियट, रथ, घोड़े और फुट मतलब पैदल आ, पैदल सिपाही भी होते थे। मतलब पहले की तरह भी ये लोग, इनका भी यही सिस्टम था। बिसाइड्स इसके अलावा देखिए क्या करते थे कि ये ये लोग जो हैं इनके जो सेनापति हैं वो उसको सैलरी नहीं देते थे, मतलब रेगुलर सैलरी नहीं देते। इंस्टीड इसके बदले में क्या करते थे, वो ज़मीन दे दिया करते थे, जिससे ये क्या करते थे, इनके सेनापति इन, इनका जो भी हेड संभालता था वो वहाँ से रेवेन्यू इकट्ठा करते थे और अपनी उसी से ही जो रेवेन्यू इकट्ठा होता था, जो ज़मीन मिली है, और उसी से ही अपनी आर्मी को मेंटेन किया करते थे। और इनका जो आ, जो संभालता था उसे सामंत कहते थे, मतलब जो भी सिपाही हैं, सिपाही का जो हेड होता था, सेनापति होता था, उसे सामंत नाम से जाना जाता था। और जब कभी सामंत, जब कभी भी रूलर वीक पड़ता था, मतलब राजा कमज़ोर पड़ गया, राजा की मतलब वो पावरफुल धीरे धीरे जाने लगी, तो सामंत इंडिपेंडेंट हो जाता था। Assembly in the south kingdom. अब देखिए असेंबली, असेंबली का मतलब होता है सभा। देखिए जो साउथ साउथ इंडिया का जो किंगडम था, साम्राज्य एरिया था, राज्य था, वहाँ की सभाएँ कैसी होती थी। देखिए the Pallavas, the inscription of the Pallavas mention number of local assembly. देखिए पल पल्लवास के इंस्क्रिप्शन पर कई सारी लोकल असेंबलीज का जिक्र है, मतलब जिसे सभा कहते हैं। अब देखिए इन सभाओं में क्या होता था, देखिए बेसिकली इन सभाओं में डिस्कस किया जाता था कि इरिगेशन को लेकर, खेती बाड़ी या पानी, मतलब खेत में पानी पहुंचाना, इन सबको लेकर, एग्रीकल्चर को लेकर, एग्रीकल्चर ऑपरेशन ना, रोड बनानी है, लोकल टेम्पल्स, लोकल टेम्पल्स बनाने, तो इन सब का जिक्र इन सभाओं में होता था कि सड़क कैसे बननी है या मतलब पानी की क्या समस्या है, नदी नाले, हर प्रकार की ये डिस्कस करते थे सभाओं में। और आ, जिस सभा में मतलब कोई ब्राह्मण नहीं होता था तो, तो उसे उर नाम से जाना जाता था, और वो अ विलेज असेंबली जिसमें नॉन ब्राह्मण लैंड ओनर होता था। और एन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ मर्चेंट, देखिए जो मर्चेंट, जो बिजनेसमैन, इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है तो उसको नगरम नाम से जाना जाता था। Nagaram was an organisation of merchant. और ये कंट्रोल किसके द्वारा होता था, या तो कोई रिच हो या कोई पावरफुल लैंड ओनर हो, उसके द्वारा ही इसको कंट्रोल किया जाता था। और ऐसा सिस्टम कई सारे सदियों तक, कई सालों तक ये सिस्टम चलता रहा साउथ में। Ordinary people in the kingdom. अब देखिए आम आदमी के बारे में कैसे पता चलता है, देखिए आम आदमी के बारे में कुछ प्लेज लिखे हैं, कुछ प्लेज हैं रिकॉर्ड में, उनके थ्रू पता चलता है। Kalidas is known for his play depicting life in the court. देखिए कालिदास अपने प्लेस के लिए जाने जाते हैं जिन्होंने राजा की लाइफ को, के राजा के कोर्ट को एक प्ले के रूप में दर्शाया है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट उसमें यह है कि इन प्लेस किंग्स और मोस्ट ऑफ द ब्राह्मण वो बोल संस्कृत बोल रहे हैं, वाइल उसके अलावा वहीं वुमेन और मेंस वो प्राकृतिक भाषा का यूज़ कर रही हैं।
और कालिदास का एक मोस्ट फेमस प्ले है अभिज्ञानम शकुंतलम। वहाँ पर दुष्यंत कुमार और यंग वुमेन शकुंतला की लव स्टोरी के बारे में बताया गया है। देखिए एक स्टोरी है फिशरमैन की, जो कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ मतलब ख़ास नहीं है। देखिए एक चाइनीज़ पिलग्रिम है Fahien. Fahien notice that plight of those who were treated as untouchable by the high and mighty. देखिए फाहिन ने कुछ इंडिया में आया तो उसने नोटिस करा कुछ अनटचेबल, मतलब छुआछूत की जो बातें हैं वो उसने नोटिस करी। उसने देखा कि कुछ लोग हैं जो आउटस्ट्रिक ऑफ द सिटी, मतलब शहर के बाहर रहते हैं, और उसने फाहिन ने लिखा कि यदि वो अंदर आते हैं तो उनको कुछ मतलब मेन मार्केट में जब आते हैं तो उनको कुछ डमरू टाइप में कुछ बजाना रहता है, जिससे लोग लोगों को पता चल चल जाए कि वो लोग आ रहे हैं, ताकि वो दूर दूर हट जाएं। तो ये बात फाहिन ने लिखी है अनटचेबिलिटी के बारे में। देखिए किंग्स आर्मी के बारे में एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए अभी चैप्टर कंप्लीट होता है। ऐसी चैप्टर की इसकी समरीज देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।